आप देख रहे हैं मौर्य जी न्यूज़ चैनल। दोस्तों, आज हम बात कर लेते हैं धर्म और संप्रदाय के नाम पर देश को नहीं चलना चाहिए, लेकिन आज धर्म की बात ज़्यादा चल रही है, संप्रदाय की बात ज़्यादा चल रही है, बल्कि संविधान की बात नहीं हो रही है। आज संविधान कमज़ोर पड़ रहा है और मीडिया की बात करेंगे। दोस्तों, क्या मीडिया अपने कर्तव्यों का निर्वहन कर रही है कि नहीं कर रही है? अगर नहीं कर रही है तो क्या होगा इसका असर? आज हम इसी पर चर्चा करेंगे। दोस्तों, जब देश के चलाने वाले लोग, सरकार में बैठे लोग धर्म की, एक धर्म विशेष की बात करते हैं, जब आती है बात देश की हिंदुत्व की रक्षा के लिए, हिंदुत्व खतरे में है, उनको यह नहीं दिखाई पड़ता जिस संविधान से देश चलता है संविधान खतरे में है। उनको यह दिखाई पड़ रहा है कि हमारे देश में हिंदुत्व खतरे में है। हिंदू राष्ट्र, हिंदू राष्ट्र जो शब्द है इसी में ही तो सांप्रदायिक है। किसी धर्म विशेष से देश नहीं चलता है दोस्तों। जब बात बार बार ये बोली जाए हिंदू राष्ट्र, हिंदू राष्ट्र और हिंदू मुस्लिम का डिबेट, ये दो बातें, हिंदू और मुस्लिम, ये दो बातें हैं। इन दो बातों का मुद्दा जब मीडिया में घूमने लगता है तो इसका जहर, इसका असर देश की जनता पे पड़ता है। इसका जीता जागता मिसाल आज के चंद दिनों में देखने को मिल रहा है दोस्तों। आपको जो शाहीन बाग में देखने को मिला, दिन दहाड़े पुलिस की मौजूदगी में हवाई फायर हुए, गोलियां चली, क्या है ये? और उसका ये बयान कि हिंदू राष्ट्र है, इसमें सिर्फ हिंदुओं की चलेगी और किसी की नहीं चलेगी, ये क्या है? ये सब सरकार में बैठे हुए लोग, नेता लोग और ये मीडिया का कमाल है दोस्तों। अगर इस सरकार में बैठे लोग राष्ट्रवाद की बात ना करते, इनका राष्ट्रवाद हिंदूवाद है, मनुवाद है। हिंदू की रक्षा के लिए इस प्रकार के शब्द का प्रयोग न करते कि हमारा हिंदू खतरे में है और हिंदू राष्ट्र होना चाहिए। हिंदू राष्ट्र के निर्माण के लिए कुर्बान होना चाहिए, मिटना चाहिए। और जो हिंदू, हिंदुओं के विरोध में, हिंदू राष्ट्र के विरोध में जो आए आगे आणो हाथे आए उसे मार देना चाहिए। जब ऐसी ऐसी बातें बोली जाएं और लोगों के अंदर जोश भरा जाए धर्म के नाम पर और सत्ता को लेने के लिए इस प्रकार की बातें हों दोस्तों, तब क्या होगा? ऐसी ही घटनाएं होंगी जो शाहीन बाग में हुई, जामिया में हुई, ऐसी घटनाएं और इससे भी बढ़कर घटनाएं होने में कोई संदेह नहीं है, क्योंकि हमारा देश संविधान से चलना चाहिए, लेकिन हमारा देश इस समय मौजूदगी में सरकार की नीतियां कहने की कुछ दूसरी हैं, करने की कुछ दूसरी हैं, ठीक से काम नहीं कर रही हैं। मीडिया अपने कर्तव्यों को भूल चुका है। संविधान की बात ना हो करके राष्ट्रवाद की बात ज़्यादा होती है। धर्म और संप्रदाय का नाम ज़्यादा लिया जाता है और इसका जीता जागता उदाहरण आपके सामने प्रस्तुत है। इसे साबित करने के लिए सीए, एनआरसी, एनपीआर काफ़ी है। धर्म के आधार पर एनआरसी, सीए, एनपीआर लाया गया। यह है क्या? धर्म के आधार पर हुआ है। धर्म विशेष लोगों के लिए ये आवंटित किया गया है सीए। तो दोस्तों यह है क्या? ये हिंदू राष्ट्र के निर्माण के लिए पहली कड़ी है। और जब संविधान को दरकिनार करके ऐसी सोच वाले एक किनारे होते हैं, ये संविधान को ना मानने वाले ऐसी सोच के तहत आतंकी घटना करते हैं, तब देश में विद्रोह होता है, विरोध होता है, जो आपके सामने है। और दोस्तों, आप लोगों से पूछना चाहता हूं, कमेंट के माध्यम से बताएं, देश संविधान से चलना चाहिए या धर्म और संप्रदाय के नाम पर चलना चाहिए?